नीतीश कुमार के विपक्ष को एकजुट करने का कार्यक्रम चल रहा है। इसी बीच में एक बड़ा ट्विस्ट आया है। लगातार ये चर्चा चल रही थी कि आखिर नीतीश कुमार क्या करेंगे, तेजस्वी यादव का क्या रोल होगा और इसके साथ साथ लालू प्रसाद ने क्या फिक्स किया है। इन सभी बातों को लेकर के जब नीतीश कुमार लगातार विपक्ष को एकजुट कर रहे थे तो ये तय हुआ था कि सभी विपक्ष नीतीश कुमार के आग्रह के बाद पटना में जुटेंगे और पटना में एक बड़ी बैठक होगी। इस बैठक के बाद ही वह फैसला लिया जाएगा कि आखिर क्या होने वाला है। इन सारी बातों की अभी चर्चा चल ही रही थी कि इसी बीच में आपको बता दें कि सभी विपक्षी दलों को कर्नाटक में जो चुनाव चल रहे थे उसके जो एग्जिट पोल के नतीजे सामने नज़र आ रहे थे, वो सारी चीज़ों पर ध्यान था और इन सभी बातों को लेकर के लगातार चर्चाएं भी चल रही थी। सभी अपने अपने हिसाब से इस बात को लेकर के जोड़ घटाव कर रहे थे। इसी जोड़ घटाव के बीच में आपको बता दें, एक बात बहुत तेज़ी से चल रही थी कि आखिर कर्नाटक चुनाव के बाद विपक्ष का क्या होगा। वहीं आपको बता दें कि Bihar में भी इस बात को लेकर के लगातार चर्चा चल रही थी कि नीतीश कुमार जब देश की विपक्षी पार्टियों को एकजुट करेंगे तो Bihar का क्या होगा, Bihar कैसे संभाला जाएगा, क्या Bihar तेजस्वी यादव के हाथ में आ जाएगा। इन सारी बातों की चर्चा चल ही रही थी, तब तक लालू प्रसाद भी आ गए और लालू प्रसाद के आने के बाद तो ये बातें लगभग तय मानी जा रही थी कि अब उनके आग्रह पर या फिर कहा जाए उनके सुझाव पर और भी आगे दो स्टेप बढ़ेगा Bihar और ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को सौंप करके और देश की एकता के लिए काम करना शुरू कर देंगे। लेकिन नीतीश कुमार ने ऐसा कुछ नहीं किया और चर्चाएं कई दौर की चली। इन चर्चाओं में सबसे बड़ी चर्चा ये थी कि नीतीश कुमार ने विपक्ष को एकजुट करने के लिए तेजस्वी यादव को भी अपने साथ रखा। अधिकांश जगहों पर तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार साथ-साथ गए और जा कर के वहाँ विपक्ष को एकजुट करने की बात हुई। कई तस्वीरें सामने आई। इसके बाद कर्नाटक का चुनाव आ गया। कर्नाटक चुनाव के परिणाम आए और परिणाम आने से सा, सारा विपक्ष बहुत ही ज़्यादा खुश नज़र आ रहा था। 2015 में आपने देखा होगा कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी जब 2014 में क्लीन स्वीप कर गई तो सारे विपक्ष के होश उड़ गए थे और सारा विपक्ष अब इस बात का मंथन करने लगा था कि आखिर कैसे इस अश्वमेध के घोड़े को रोका जाए। एक बार फिर से Bihar तैयार हुआ और Bihar ने अश्वमेध के घोड़े को रोका, भारतीय जनता पार्टी को Bihar की सत्ता से बेदखल किया। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार और लालू प्रसाद ने मिलकर यह भी कह दिया कि आने वाले लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखाएंगे, पर यह हो न सका। वहीं आपको बता दें कि कर्नाटक का परिणाम आने के बाद बिल्कुल उसी अंदाज में विपक्ष में आने के बाद, यानी केंद्र की सत्ता के विपक्ष में आने के बाद नीतीश कुमार ने अभियान चलाया है भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध और उस अभियान में कर्नाटक का रिजल्ट बहुत बड़ा जीवनदान दे रहा है। इसीलिए आपको बता दें कि जैसे ही कर्नाटक परिणाम का रिजल्ट आया, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने अपनी स्वीकृति दे दी कि वो कर्नाटक जा रहे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि ये दोनों तो जा ही रहे हैं, इन दोनों ने हामी भर ही दी शपथ ग्रहण में जाने की, लेकिन इसके अलावे जो हमारे पास सूचनाएं आ रही हैं उसमें कई राज्यों के मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री उसमें शामिल होंगे। ममता बनर्जी को भी निमंत्रण भेजा गया है, तो वहीं महाराष्ट्र में दोनों ही जो बड़े दल हैं उनको निमंत्रण भेजा गया है, उद्धव ठाकरे और शरद पवार को। तो आपको बता दें कि नवीन पटनायक को भी भेजा गया है, अखिलेश यादव के भी पहुंचने की पूरी संभावना है, हेमंत सोरेन भी पहुंचेंगे। इसके साथ साथ ममता बनर्जी को भी इस शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इसके साथ ही दक्षिण के कई राज्यों में जहां गैर भाजपाई सरकार है उसके मुख्यमंत्री पहुंचेंगे, यानी विपक्ष का एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन होगा और इस शक्ति प्रदर्शन के बाद और मजबूती के साथ विपक्ष भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध एकजुट होगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस शपथ ग्रहण में नीतीश और तेजस्वी यादव पहुंचते हैं तो किस तरह का नज़ारा होता है और साझा विपक्ष क्या वहां से संदेश देता है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, अगली खबर में जल्दी ही मुलाकात हो।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।